नमस्कार स्वागत है आप सबी का हमारे प्रोग्राम बिजनस की बात में मैं हूँ आपके साथ बंदा शर्मा सरकार तेजी से MSME की नई परिभाशा को ट्रैक कर रही है तो आज हम इसी पर बात करेंगे शुरुआत करते हैं सरकार माइक्रो, स्मॉल और मीडियम उद्यमों की परिभाशा में संशोधन करने की कोशिश कर रही है ताकि ये संस्थाएं विक्सित हो सके आपको बता दें कि एक योजना जो महीनों से काम कर रही है उसके प्रोसाहन पैकेज का हिस्ता होने की संभाबना है जो जल्द ही घोशित होने की उम्मीद है सूत्रो ने बताया कि लौ मिनिस्टरी के साथ इस मुद्दे पर विस्त्री चर्चा हुई है जो परिभाशा को बदलने की अनुमती देली के लिए फुला है देश में लगभग 6.3 करोड MSME यूनिट्स हैं जिनमे 99% से ज्यादा छोटी यूनिट्स की कैटेग्री में है आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरं सब्सक्राइब करें ताकि आप हर अबडेट जान सकें तो आगे बढ़ते हैं फिलहाल की परिभाषा के विप्रीत जो प्लांट और मशीनरी में निवेश से जुड़ा हुआ है सरकार उसके टर्न ओवर आधारित वर्गी करण के लिए जोर दे रही है ऐसा कुछ जो स्वदेशी जागरण बंच और लगू उद्द्योग भारती जैसे शक्ती शाली लोबी समूं की बोर से विरोध किया गया है ये तर्क देते हुए कि ये निर्माताओं के हित में नहीं होगा लेकिन संयोजन करताओं को इस से लाग होगा यदपी केंदरी, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइसेज विकास अदीनियम में संशोधन करने का इयादा किया था लेकिन मौजूदा कानून सरकार को एक अतिरिक्त शर्त जोने में कुछ छूट दे सकता है नरेंद्र मोधी सरकार ने अपने पहले कारेकार के दोरान ही परिभाशा में संशोधन करने का प्रस्ताव रखा था लेकिन आरेसेस से जुड़े लोगों के विरोध के कारण विधाई बदलाव को आके बढ़ाने में असफ़ल रही पिछले साल अगस्त में वित्रमंद्री निर्मला सीतारा मन्ने मंदी के मद्दे नजर उनके द्वारा घोशित प्रुटसाहन पैकेजों की एक सीरीज के रूप में इस कदम की घोशना की थी अब तक सरकार एक बार फिर से बिल को स्थाना अंत्रिक करने में असमरत रही है लेकिन अब ये सुनेश्चित करने के लोगसुख है कि MSME जो बड़े और विदेशी खिलारियों से बड़े पैमाने पर कंपरिशन करना चाहते हैं उस परिभाषा से रूबरू नहीं है जो स्थान पर 2006 में रखी गई थी पहले के प्रस्ताव के अनुसार पांच करोड रुपे तक के टर्नोवर वाली किसी भी यूनिट को एक माइक्रो एंटरप्राइसिस के रूप में वर्गी कृत किया जाना था जबकि 75 करोड रुपे तक की वार्शिक आये वाले लोग स्मॉल यूनिट श्रेणी में होंगे इसी तरह 250 करोड रुपे तक के टर्नोवर वाली संथाओं को मीडियम एंटरप्राइसिस के रूप में वर्गी कृत किया जाएगा तो हम जल मिलेंगे एक नई खबर के साथ लेकिन तब तक इस खबर पर आप अपने विचार हमें एक कमेंट बॉक्स में जरूर लिख भीचिए